अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं butter garlic fish, butter garlic machchi कहिए, बटर गार्लिक पापलेट कहिए, आपने जो कहना है कहिए, बट बड़ी स्वादिष्ट बनती है, उंगलियां चाटते रह जाओगे ऐसी बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्राऑर्डिनरी मच्छी बनाते हैं आज की। चलिए यहाँ पर मैंने पापलेट ली है, ये साबुत पापलेट है, साढ़े तीन सौ से पौने चार सौ ग्राम है एक पापलेट का वज़न। अच्छा, ये पूरी गंदगी वगैरह निकालने के बाद, धोने के बाद मैं आपको इसका वेट बता रही हूँ। तो आप चाहें तो साढ़े तीन सौ से पौने चार सौ ग्राम की कोई भी मच्छी ले लीजिए। आप चाहें तो हड्डियों के साथ ले सकते हैं, आप चाहें तो बोनलेस ले सकते हैं, आप चाहें तो कतला लें, रावस, सुरमई, उनके पीसेस करवा के ले सकते हैं, आप चाहें तो पापलेट के भी पीसेस करवा के ले सकते हैं। मैंने बहुत अच्छे से धो ली है, पैट ड्राई कर ली और मैंने हाँ इस कदर आगे पीछे स्लिट म-, लगा ली थी। अब इसके अंदर पैट ड्राई करने के बाद हम नमक लगा लेते हैं। सबसे पहले मैं वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच नमक डाल देती हूँ इसके ऊपर। बहुत ही अच्छे से मसल लीजिए। ये जो आप देख सकते हैं स्लिट्स, इसमें भी अंदर अच्छे से लगाइए म-, ये जो नमक है वो। और साइड पे आपने देखा मैंने वो जो स्लिट लंबी लगी हुई है उसके अंदर भी मैंने मुंह के पास डाला है नमक। अब वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर दरदरा पीसा हुआ और आधा छोटा चाय का चम्मच लहसुन डाल दीजिए और बहुत अच्छे से मसल लीजिए मच्छी को इस तरीके से। और ये जो लहसुन है ना, इसे क्या कीजिए मालूम है, ये जो हमारी स्लिट और वगैरह ना उसके अंदर डाल दीजिए तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा, क्योंकि हम ये मैरिनेट कर रहे हैं। फिर से अब मैं वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच पलटने के बाद डाल रही हूँ नमक, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर और आधा छोटा चाय का चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। फिर से बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और बहुत अच्छे से स्लिट्स वगैरह के अंदर भी नमक और ये सब लगाइए और चढ़ना चाहिए। तो ये देख सकते हैं आप, ये जो मैंने जो लहसुन है वो सारा मैं इस कदर बीच-बीच में डाल रही हूँ कि उसका फ्लेवर भी आएगा तो बहुत मज़ेदार और बढ़िया सी हमें मच्छी लगेगी। तो ये मैंने लगा दिया है और अब इसे तकरीबन एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए मैरिनेट करने के लिए। एक घंटे के बाद दो तीन टेबलस्पून जितना मैदा एक प्लेट में डालकर इस कदर चारों ओर फैला दीजिए और जो मच्छी मैरिनेट करी हुई है वो लीजिए और उसे इस कदर इसके ऊपर लगा दीजिए। दोनों ओर साइड से प्रेस कीजिए सो that हमारे ये जो मैदा है चारों ओर मच्छी के लगे। अब पलट भी दीजिए और अगर आपको ऐसा लगे कि लग नहीं पाई है तो थोड़ा-थोड़ा लगा दीजिए मैदा हाथों की मदद से और थोड़ा-थोड़ा डैप करते जाइए। और पीछे की साइड पे आप देख सकते हैं मैं हाथों की मदद से थोड़ा-थोड़ा डैप करते जा रही हूँ और जो एक्सटेंसिव ज़्यादा रहेगा हमारी मच्छी के ऊपर वो आप निकालना चाहें तो बेशक निकाल दीजिए। अब एक फ्राई पैन के अंदर थोड़ा सा तेल डाल दीजिए, ज़्यादा मत डालिएगा। चूल्हा फास्ट आंच पर रखिए और गर्म कर लीजिए। अच्छा गर्म हो जाए तो मीडियम आंच करके हमारी जो मच्छी है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर डाल दीजिए और इसे ये मैदे को रहने दीजिए, हम आगे इस्तेमाल करेंगे। अब इसे एक डेढ़ मिनट तक पकने दीजिए। डेढ़ मिनट के बाद पलट दीजिए और पीछे का साइड भी डेढ़ दो मिनट तक पलट दीजिए।
अब चूल्हा मीडियम पर ही है, तकरीबन उलट-पलट करते हुए इसे 6-7 मिनट तक पका लीजिए। अच्छा, अब साइड्स का भी आप देखें तो थोड़ा इस तरीके से प्रेस करते जाइएगा, हाँ, सो दैट साइड्स का भी पक जाए और हल्का सा क्रिस्पी और गोल्डन होने लगे ना, नहीं तो पता चला बीच में से ही आप देख सकते हैं गोल्डन हो रही है, एक साइड से हुई, दूसरी साइड से मैं ऐसा थोड़ा प्रेस कर रही हूँ सो दैट वो साइड से भी अच्छे से गोल्डन हो जाए। अब मेरी मच्छी है ना अच्छी बड़ी है, तो इसके लिए समझिए ना 6-7 मिनट लगी है उलट-पलट करते हुए पकाकर। अब आपकी मच्छी अगर छोटी हो तो तकरीबन 4-5 मिनट में तो आराम से पक जाएगी। अब तकरीबन 6-7 मिनट हो चुके हैं तो मैं कर देती हूँ इसका चूल्हा बंद और ये पक गई मेरी मच्छी। अब हम आगे का प्रोसीजर कर लेते हैं। अब अगर आपकी ये जो फ्राई पैन है थोड़ा डीप है, ऊंडा है, तो आप इसी में ही कर सकते हैं। मच्छी निकाल लीजिए और ये तेल भी सारा निकाल लीजिएगा और वही फ्राई पैन ले लीजिए। बट मैं ये वाला फ्राई पैन नहीं ले रही हूँ, मैं दूसरा वाला फ्राई पैन ले रही हूँ। तो मच्छी मैं उसी फ्राई पैन में रख रही हूँ साइड पर और दूसरा फ्राई पैन ले लिया यहाँ पर। अब इसके अंदर मैं डाल देती हूँ sixty to sixty five grams मक्खन। मक्खन, बटर, मस्का आप जो भी बोलते हो ये डाल दीजिए। फास्ट आंच पर चूल्हा चालू कर दीजिए। बटर मेल्ट हो जाए थोड़ा बहुत भी तो यहाँ डाल दीजिए 4 छोटे चाय के चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन और इसे मीडियम आंच कर दीजिए चाहे तो, या फिर फास्ट आंच पर बार-बार चलाते हुए 1 मिनट तक फ्राई कर लीजिए। मैंने मीडियम आंच कर दी है। जब 1 मिनट हो जाए हमारे लहसुन को फ्राई होके तो चूल्हे को सबसे पहले तो कर दीजिए स्लो आंच। इसमें डाल दीजिए आधा छोटा चाय का चम्मच दरदरा पीसा हुआ काली मिर्चों का पाउडर और ये वही मैदा है, उसी मैदे में से मैंने 2 छोटे चाय के चम्मच मैदा इसमें डाल दिया। चुटकी भर नमक डाल देती हूँ क्योंकि याद रखिएगा मक्खन में भी नमक होता है, तो चुटकी भर ही मैंने डाला। चूल्हा स्लो पर है और इसे बार-बार चलाते हुए 1 मिनट तक भून लीजिए जब तक मैदा भून जाएगा। जब 1 मिनट हो जाए चूल्हा स्लो पर ही रहने दीजिएगा। हाँ, अब डाल दीजिए 1 छोटा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स और 2 छोटे चाय के चम्मच मैं यहाँ नींबू का रस डाल रही हूँ, आप चाहें तो 1.5 भी डाल सकते हैं, खटास आप आपके हिसाब से प्रेफर कर सकते हैं। और बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए, मिक्स कर लीजिए और तकरीबन 10-20 सेकंड ही इसे फ्राई कर लीजिए। चूल्हा कर दीजिएगा बंद और यहाँ पर जो मच्छी साइड पर मैंने रखी है ये मैं डाल देती हूँ इसके ऊपर और फिर डालने के बाद इसे फिर से पलट दीजिए और ये हो गया हमारा बढ़िया सा butter garlic fish या बटर गार्लिक पापलेट। बहुत ही इजी है, बहुत ही झटपट है और बहुत ही टेस्टी है। उंगलियां चाटते रह जाओगे। आप एज इट इज़ सर्व कर सकते हैं या फिर मेरी तरह मैंने दाल चावल के साथ एज अ साइड डिश इसे सर्व किया है तो उसके साथ भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन बड़ी लजीज बनती है माशाल्लाह, उंगलियां चाटने वाली टाइप्स बनती है। अब इसे गर्मा गर्म एक प्लेट में निकालें और वो जो सारा साइड पर जो भी आपके फ्राई पैन के अंदर लगा होगा मक्खन और बटर और ये जो भी है वो सारा ड्रिजल कर दें हमारी मच्छी के ऊपर और मज़ेदार से एंजॉय करें। थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया ऊपर से डाल दीजिएगा, आप चाहें तो थोड़ी सी चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं ऊपर से।
एक दो पॉइंट शेयर करनी थी, जो स्पाइस है आप आपके हिसाब से बढ़ा सकते हैं, चिली फ्लेक्स ज़्यादा डाल सकते हैं, खटास भी मैंने दो छोटे चाय के चम्मच डाले हैं। आप, आपको पहले लग रहा है बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो आप डेढ़ छोटा चाय का चम्मच या एक छोटा चाय का चम्मच डालिए, उसके बाद आप इंटेंसिटी खटास की बढ़ा सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो एक लाइक तो बनता है, इस वाले वीडियो को लाइक कर दीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगी तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।